आदमी सो कर सुबा उठा तो उसने देखा कि इनके कमरे में बारा सिंग वाला एक जानवर है जो उसे ही घूर रहा है आदमी ये देखकर अपने बैट पर एकदम चुप चाप हो जाता है लेकिन जब इसकी बीवी की आथ खुलती है तो वो इस बारा सिंगा काफी दर जाता है और इसके पती के मुँँ पर धेर सारा पेशाप करके इनके कमरे से बाहर निकल आता है और सीधा जाकर अपने सींगों से सामने वाले दरवाजे को बीच से तोर देता है और कमरे में आकर बातरूम में घुस जाता है जिसमें ये लड़का बिन कपडो के नंगू नहा रहा और यहां पर डॉगी को हटा कर बारा सिंधा उसका सारा खाना खा लेता है और तभी परिवार के सभी लोग मीचे आकर कमरे के गेट पर एक साथ खड़े होकर बारा सिंधा को देखने लगते हैं और इसे अपने घर से बाहर निकालने की कुछ सोचते हैं तभी आदमी को आइडिया आता है वह अपनी बेटी से उसका खिलोने वाला बंदर लेता है और सभी लोगों को दर्वाजे से दूर हटा देता है और इसके बाद ये आदमी इस बंदर को बारा सिंधा की तरफ दिखाते हुए उसे अपने पीछे आने को कहता है बारा सिंधा बंदर को देखते हुए आदमी के पीछे खूग तेजी से भागता है आदमी इसमें थोड़ा डर जरूर जाता है लेकिन वो दर्वाजे से बंदर फेक कर बारा सिंधा को अपने घर से बाहर मिक्ता है